अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं प्लेन फैब्रिक के ऊपर बहुत ही खूबसूरत सी आप लोगों के साथ सिंपल डिज़ाइनिंग शेयर करूंगी, जिसमें सिर्फ मशीन की embroidery का काम है और थोड़ा बहुत organza के फैब्रिक का काम है, लेकिन डिज़ाइन जो है वो बहुत ही खूबसूरत बनने वाला है, डिसेंट सा। तो चलिए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जी सबसे पहले शर्ट की बैक साइड की तरफ हमने बुकरम पेस्ट कर लिया है, जिसकी लंबाई हमने 15 इंचेस पे ली है और उसकी टोटल चौड़ाई हमने ली है 10 इंचेस पे। उसके बाद जी शर्ट को हमने फोल्ड करके इसकी क्रीज बना ली है। फिर सेंटर पे हमने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर ली है फ्रंट साइड के ऊपर। अब हमने गला कट कर लेना है। गला आप अपनी मर्जी से जिस तरह बनाना चाहो बना सकते हो। डबल फोल्ड करके गले की चौड़ाई मैंने थ्री एंड हाफ इंचेस पे ली है और गले की लंबाई मैंने यहाँ पे फाइव इंचेस पे ली है। यहाँ पे मैं ऊपर से राउंड गला रखूंगी, आप स्क्वायर में बना सकते हो, वी में भी ये गला बना सकते हो या फिर इसको सिंपल भी रख सकते हो। अब जहाँ पे लंबाई हमने ली है फाइव इंचेस पे, वहाँ से नीचे तक पौने दो इंच पे मैं इस तरह से निशान लगाऊंगी। अब यहाँ पे गले की कुछ इस तरह से हम डिज़ाइनिंग करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे इस तरह से गोलाई दे दें या फिर आप इसको यूँ स्ट्रेट भी रख सकते हो, ठीक है। दोनों ऑप्शनल है, जिस तरह डिज़ाइन बनाना चाहो बना सकते हो। अब एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए हम कटिंग का निशान लगाएंगे और सिंपल जो है वो गले की कटिंग कर लेंगे। अच्छा, ये जो डिज़ाइन मैं बना रही हूँ इसके ऊपर गले का कोई भी इशू नहीं है। आप जिस तरह की डिज़ाइनिंग में जो आपको पसंद हो आप उस तरह का गला बना लो आराम से, ठीक है। अब यहाँ पे हमने इसको पेस्ट कर लेना है जी कपड़े के ऊपर। कपड़े के ऊपर पेस्ट करने के बाद थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर लेंगे। यहाँ पे वीडियो को शॉर्ट करते हुए मैंने इसके साइड वाला कपड़ा इसके ऊपर फोल्ड कर लिया था, यानी इसकी स्टिचिंग मैंने कर ली थी। तो साइड से आपने कॉर्नर से इसको कट कर लेना है, फिर कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पे देखें इसकी स्टिचिंग मैंने कंप्लीट कर ली है, क्योंकि मैं हर वीडियो में ये बताती रहती हूँ। अब हमने सेंटर पे कट लगा लेना है और सबसे पहले हमने गले को जिस तरह से सिंपल हम गला स्टिच करते हैं इसी तरह से हम गले को स्टिच कर लेंगे। शर्ट के सेंटर पे हम इस तरह से कट लगा लेंगे और गले को अब आपने इसके ऊपर उल्टा करके रखते हुए आप चाहें तो पिंस के साथ सेट कर लें अगर आप बिगनर्स हैं, नहीं तो आप सेंटर पे पहले एक रफ सिलाई लगा लें जिस तरह से यहाँ पे मैं वीडियो में लगाऊंगी। उसके बाद जो है वो आप गले के ऊपर पूरी सिलाई लगा सकते हो। देखें इस तरह से ये सेंटर पे हमारी सिलाई लग चुकी है। अब साइडों पे हमारी सिलाई लगेगी इस तरह से। अब यहाँ पे आपने थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए पहले इस तरह से राउंड गले को कट कर लेना है। अब छोटे छोटे से कट्स लगा लेने हैं ताकि पलटने के बाद राउंड गले में जो है वो फिनिशिंग आए। अब सेंटर से पहले हम इस तरह से गले को कट करेंगे, फिर इस तरह से और फिर इस तरह से। अब सेंटर से हमने कपड़े को निकाल लेना है। यहाँ पर भी हमने कॉर्नर्स पे छोटे छोटे से कट्स लगा लेने हैं ताकि पलटने के बाद इसमें फिनिशिंग आए। अब इस तरह से पलट लें आप आराम से।
तो जी गला देखिए इस तरह से रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे हमने ये organza का फैब्रिक यूज़ करना है, इसके हमने फ्लावर्स कट करने हैं। ये देखिए मैंने organza का पूरा एक मीटर फैब्रिक लिया था, उसमें से मैंने ये स्ट्रिप कट की है, उसको मैंने इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पे इसको अच्छे से आयरन कर लिया है। अब इसकी जो लंबाई है वो फोर इंचज़ पे है और इसकी चौड़ाई भी हमने फोर इंचज़ पे ली है, यानी लंबाई चौड़ाई आपने बराबर लेनी है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे लाइंस लगा लेंगे, जिस तरह की हमने डिज़ाइनिंग करनी है उस तरह की। यहाँ पे मैं टेलर चौक का इस्तेमाल कर रही हूँ जिसके निशान जो है वो आराम से मिट जाते हैं। तो इस तरह से आप अपने हिसाब से जिस तरह से आपको डिज़ाइन अच्छा लगे आप उस तरह से ये डिज़ाइन बना लें। जिस तरह से यहाँ पे मैंने बनाया है या तो इस तरह से बना लें, नहीं तो आपको जिस तरह से अच्छा लगे आप उस तरह से इसको बना सकते हो। अच्छा, यहाँ पे जो एक्स्ट्रा लाइन है बाद में मुझे समझ ना आई तो मैं इनको स्किप कर दूँगी। बताने का मकसद ये है कि इसके ऊपर डिज़ाइनिंग किस तरह से होगी बस वो आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से ये देखिए लाइंस ड्रॉ कर ली हैं। तो ये जी हमारा इस तरह से फाइनल हो चुका है। अब यहाँ पे हम धागे के साथ इसके ऊपर काम करेंगे। अब सबसे पहले हम यहाँ पे organza के फ्लावर्स कट कर लेंगे, जो मैंने organza फोल्ड करके रखा था। इसके ऊपर हमने कोई भी राउंड चीज़ रखनी है, कोई सी भी आप चीज़ ले लें, छोटे साइज़ की, अगर बड़े साइज़ के अपने फ्लावर बनाने हैं तो आप बड़े साइज़ की ले लें। तो इस तरह से मैंने एक नॉर्मल ग्लास लिया है छोटा सा, उसके राउंड के हिसाब से मैंने इसके ऊपर शेप बना ली है। सेंटर पे मैंने यहाँ पे सुई लगा ली है, आप पिन वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हो ताकि ये organza का फैब्रिक हिले ना। उसके बाद आपने इसी राउंड शेप के हिसाब से इसको कट कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह के हमने बहुत सारे पीसेस कट कर लेने हैं। अब यहाँ पे एक पीस को हम फोल्ड करके उसको डिज़ाइन में कट करेंगे। ये देखें इस तरह से पहले आपने इसको फोल्ड करना है, फिर इस तरह से डबल फोल्ड करना है, उसके बाद अगेन आपने एक मरतबा इसको और फोल्ड कर लेना है इस तरह से। अब यहाँ से हमने इसकी गोलाई दे देनी है कुछ इस तरह से। ये देखें गोलाई की शेप में आपने इसको यूँ कट कर लेना है, ठीक है। अब जैसे इसको ओपन करेंगे कुछ इस तरह से कट होगा। आपने इसको फोल्ड करके इस तरह से स्टिच करना है और इस तरह के आपने बहुत सारे पीसेस कट कर लेने हैं। उसके बाद ये मैंने नॉर्मल रील लिया है, इस नॉर्मल रील को मैं यहाँ पे डबल करके यूज़ करूँगी। अगर आप दो रील एक साथ ले लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मेरे पास ये एक ही रील था तो उसके धागे को मैं अलग करके फिर इसको डबल कर लूँगी। उसके बाद हमने इसको फिरकी में भर लेना है। ये देखें कुछ इस तरह से, इस तरह से हमने इसको फिरकी में डबल करके भर लेना है। अब हमने इसको यूज़ किस तरह से करना है, ये देखें यहाँ पे मशीन के ऊपर की साइड मैंने इसको लगा लिया है। इस तरह से जिस तरह से हम नॉर्मल धागा डालते हैं मशीन में उसी तरह से हमने इसको यहाँ पे फिक्स कर लेना है। उसके बाद अब हमने ऊपर की साइड से सिलाइयाँ लगाना स्टार्ट करना है। जो हमने लाइन्स ड्रॉ की हैं बिल्कुल इसी के ऊपर ऊपर। अच्छा, यहाँ पे जो आपको टेलर चौक नज़र आ रहा है, जो इसके निशान नज़र आ रहे हैं, ये थोड़ी देर के बाद खुद ही हट जाएंगे, नहीं तो कपड़े की हेल्प से आप इसको मिटा सकते हो, ठीक है। फिर आपको सिलाई जो है वो वाज़ेह नज़र आएगी। अब यहाँ पे जहाँ तक इस ये लाइन एंड हो रही है वहाँ पे हमने इस तरह से इस फ्लावर को उठाना है, उसको इस तरह से फोल्ड कर लेना है। ये देखें हार्ट शेप में ये बन जाएगा। उसके बाद आपने पहले एक सिलाई यहाँ पे स्ट्रेट लगा लेनी है इस फैब्रिक के ऊपर। अच्छा, यहाँ पे आप कॉटन नेट भी यूज़ कर सकते हो। जो नॉर्मल नेट आता है वो आपका फिनिशिंग के साथ नहीं लगेगा। आप चाहें तो कॉटन नेट जो है वो यूज़ कर लें, वो भी अच्छी रहेगी, ठीक है। उसके भी आप इस तरह से फ्लावर्स बना सकते हो। अब आपने सिलाई दूसरी साइड की तरफ लेके जानी है, ये देखें इस तरह से। अब सिलाई को दोबारा आपने नीचे की तरफ लेके आना है। फिर अगेन जो उसके दूसरी साइड है उस साइड की तरफ हम सिलाई को यूँ लेके जाएंगे, फिर नीचे की साइड। अब इसी सिलाई को कंटिन्यू करते हुए हमने जो दूसरी सिलाई लगाई है इसके ऊपर ऊपर सिलाई लगाते हुए इसको नीचे तक लेके आएंगे। साइड में मैंने आप लोगों को वाज़ेह करके दिखा दिया कि इसकी सिलाई जो है वो किस तरह से लगी हुई है, ये देखें इस तरह से। अब इसी तरह से हमने बाकी सारी लाइंस के ऊपर ये सिलाई लगा लेनी है, साथ साथ हमने ये फ्लावर्स भी इसके साथ स्टिच कर लेने हैं। अच्छा, जहाँ पे ये सिलाई एंड हो रही है वहाँ पे आपने कुछ इस तरह से ये देखें इसको फिनिशिंग देनी है। ऊपर की साइड से हम जो धागा है उसको कट कर लेंगे कुछ इस तरह से। फिर जो नीचे की साइड वाला धागा होगा उसको आपने इस तरह से ज़ोर ज़ोर से खींचना है। इससे क्या होगा कि ऊपर की साइड का जो धागा है वो नीचे की तरफ आ जाएगा। उसके बाद आपने इसको यूँ कट कर लेना है। फिर ऊपर की साइड देखें ये कितनी फिनिशिंग आ गई है इसमें। अच्छा, ये जो सिलाई मैंने नॉर्मल रील के साथ लगाई है, आप जो है वो एंकर थ्रेड के साथ भी लगा सकते हो। तो जी अब इसी तरह से हम पूरे गले को इस तरह से रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर जी देखिए हमने इस तरह से गले को रेडी कर लिया है। ऊपर की साइड जो कट लगा हुआ था उसमें मैंने बड़े साइज़ का पर्ल यूज़ किया है। और ये जो हमने फ्लावर्स लगाए थे हार्ट शेप में, इसके ऊपर मैंने यहाँ पे कटोरी वाले इस तरह से ये जो है वो सितारे लगा लिए हैं। सितारे आपने कुछ इस तरह से लगाने हैं, जहाँ जहाँ पे सिलाई एंड हो रही है फ्लावर के ऊपर, उस कॉर्नर के ऊपर आपने ये देखिए इस तरह से इन सितारों को सिलाई कर लेना है। ये देखें इस तरह से एक एक सितारा आपने लेना है और उसको उल्टा करके आपने इसके ऊपर इस तरह से स्टिच कर लेना है। ये बहुत आसान है इसको लगाना। ये मैंने वीडियो इसलिए स्किप नहीं की कि जिनको पता है लगाना तो उनके लिए तो आसानी है, लेकिन जिनको नहीं पता तो उनके लिए आसानी हो जाएगी अगर मैं इसको आप लोगों को तरीका बताऊंगी लगाने का तो, क्योंकि काफ़ी लोगों को इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें भी कभी कभी नहीं आती। तो अगर आपको पता है तो आप ये स्किप कर लें और जिनको नहीं पता वो वीडियो को डिटेल से देख लेंगे। बताने का मकसद ये होता है कि आप लोग कुछ सीख लें।
तो जी ये कुछ इस तरह से हमने इसको रेडी कर लिया है। अब हम सारे सितारे इसके ऊपर लगा लेंगे अच्छे से। तो जी ये हमारी शर्ट जो है वो इस तरह से रेडी हो चुकी है, यानी इसका गला जो है वो रेडी हो चुका है और जो लाइंस हैं इसके ऊपर भी हमने इस तरह से ये सितारे स्टिच कर लिए हैं थोड़े थोड़े से फासले के साथ। तो जी आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आज का बनाया हुआ डिज़ाइन भी आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर न्यू है तो उसे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा आज का बनाया हुआ डिज़ाइन आप लोगों को कैसा लगा। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जी अल्लाह हाफिज़।